हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का MJT Education में। दोस्तों आज है 30 अप्रैल। आज की इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे 30 अप्रैल 2021 के Current Affairs के सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के बारे में। पूरी वीडियो ध्यान से देखिएगा, पूरी वीडियो डिटेल में आपको समझाई गई है। अगर आपको वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा। अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं, वीडियो को पहली बार देख रहे हैं, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए, आने वाली सभी वीडियोज का नोटिफिकेशन पाइए। चलिए बात करते हैं दोस्तों लास्ट डे के क्वेश्चंस की। लास्ट डे का हमारा पहला क्वेश्चन था आपसे, सबसे ज्यादा बार French Open grand slam tennis tournament किसने जीता है? तो जीता है दोस्तों राफेल नडाल ने। राफेल नडाल स्पेन के खिलाड़ी हैं। सबसे ज्यादा तेरह बार इन्होंने फ्रेंच ओपन ग्रैंड स्लैम जीता हुआ है। किस देश ने मंगल ग्रह पर भेजे गए रोवर का नाम अपने अग्नि देवता के नाम पर रखा है? चाइना ने रखा है, ठीक है, जुरोंग नाम रखा है। इन दोनों ही क्वेश्चंस के बारे में काफ़ी लोगों ने कल बहुत ही अच्छे से डिटेल में आंसर किया था। ऐसे ही आप सभी लोग डिटेल में आंसर किया करो। आप लोग डिटेल में आंसर करते हो तो आपका रिवीजन तो होता ही होता है, आपके लिए लॉन्ग टर्म के लिए याद तो हो ही जाता है, साथ ही साथ जो लोग आपके कमेंट्स को पढ़ते हैं उनका भी फायदा होता है। इस वजह से आप लोग डिटेल में ज़रूर लिखा करो। चलिए बात करते हैं आज के दिन के पहले क्वेश्चन की। पहला क्वेश्चन है, सेल्फ ड्राइविंग वाहनों के उपयोग को मंजूरी देने वाला दुनिया का पहला देश कौन बना? तो वो बन गया है दोस्तों ब्रिटेन। ब्रिटेन में अब पब्लिक प्लेसेस पर भी सेल्फ ड्राइविंग यानी ऑटो ड्राइविंग मोटर वाहन चलाने को मंजूरी मिल गई है। हालांकि इसके लिए एक सिस्टम अपनाया गया है, A L K S system, automatic lane keeping system. ये क्या होता है, जैसे कोई रोड है, मान लीजिए फोर लेन थ्री लेन की कोई भी रोड है, उसमें एक लेन ऐसा भी होगा जिसमें ये ऑटोमेटिक वाहन चलेंगे, ठीक है, ऑटो ड्राइविंग वाले वाहन एक लेन में चलेंगे। अब इससे वहाँ के नागरिकों को पता रहेगा कि इस लेन पर जब ऑटो ड्राइविंग वाली कार चलती है तो इस लेन पर पहुँचते टाइम वो ध्यान दें, ज़्यादा ध्यान दें, ठीक है। और बाकी तो ऑटो ड्राइविंग वैसे टेस्टिंग करके तभी लॉन्च की गई है, ठीक है, तो पूरी तरीके से टेस्टिंग वगैरह की ही गई है, सेंसर्स वगैरह लगाए गए हैं, ठीक है। तो ब्रिटेन में ये शुरू हो चुका है। तो अब यूके बन गया है, यूके यूके के अंतर्गत ही आता है ब्रिटेन, तो वो बन गया है दुनिया का पहला ऐसा देश जहां पर धीमी गति से, अभी ज़्यादा फास्ट स्पीड नहीं अलाउ किया गया है, धीमी गति से ही ऑटो ड्राइविंग को मंजूरी मिल गई है। क्लियर। चलिए अब ब्रिटेन आया है, ब्रिटेन देखेंगे हम लोग वर्ल्ड मैप में। सबसे पहले देखिए दोस्तों, ये रहा हमारा प्यारा भारत। यहाँ से आएंगे हम लोग यूरोपियन कॉन्टिनेंट में, यूरोपीय महाद्वीप में। यहाँ पर आने के बाद दोस्तों देखिए यूनाइटेड किंगडम आपको याद कराया था मैंने, यूनाइटेड किंगडम ये इतना दिख रहा है, इतना जो पार्ट होता है यहाँ पर एक एक देश करके देखते हैं। देखिए यहाँ पर वेल्स है, इतना जो है ये है वेल्स। इसके बाद इतना जो बचता है ये है इंग्लैंड, ठीक है, इंग्लैंड की राजधानी होती है लंदन। इसके बाद ऊपर जो है ये ऊपर दिख रहा है ये है स्कॉटलैंड, ठीक है, स्कॉटलैंड। और यहाँ पर आयरलैंड है, आयरलैंड में ही ये नॉर्थ आयरलैंड अलग है। तो अगर हम लोग केवल और केवल इतना लें, थोड़ा सा जूम आउट करते हैं, ध्यान से समझिएगा इसको, अगर हम लोग केवल इतनी कंट्रीज को लेते हैं, यानी कि वेल्स, इंग्लैंड और स्कॉटलैंड, केवल इतना लेते हैं तो ये बन जाता है ब्रिटेन। क्या बनता है? ब्रिटेन, ग्रेट ब्रिटेन या ब्रिटेन जिसे कहते हैं। अगर यहीं पर नॉर्थ आयरलैंड को भी ले लिया जाता है तो इतनी कंट्रीज मिल करके बनाती हैं यूके, यूनाइटेड किंगडम। क्लियर? और अगर पूरे के पूरे आयरलैंड को ले लेते हैं तो ये बन जाता है दोस्तों ब्रिटिश आइसलैंड। क्या? ब्रिटिश आइसलैंड। ये आपको ध्यान रखना है। तो यहाँ पर ब्रिटेन की बात हो रही है, तो ब्रिटेन मतलब इतना ही, नॉर्थ आयरलैंड नहीं लेंगे हम लोग, और इसकी कैपिटल जो है वो लंदन ही रहेगी। क्लियर? और यहाँ के पीएम कौन है? पीएम कौन है ब्रिटेन के? Boris Johnson. बोरिस जॉनसन ने अभी हाल फिलहाल में अपनी रात यात्रा फिर से कैंसिल कर दी है, इंडिया की यात्रा। ये 26 जनवरी को भी आने वाले थे तो उधर भी इन्होंने कैंसिल कर दिया था, और अभी भी इन्होंने एक बार फिर से कैंसिल कर दिया है। क्लियर? यहाँ की करेंसी क्या होती है तो याद रखिएगा पाउंड स्टर्लिंग बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। पाउंड स्टर्लिंग ब्रिटेन की करेंसी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगला देखते हैं, अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किसने पाइथन मिसाइल का परीक्षण किया? तो अभी हाल ही में दोस्तों डीआरडीओ ने पाइथन मिसाइल का परीक्षण किया है। ये फिफ्थ जनरेशन का यानी पांचवी पीढ़ी की पाइथन मिसाइल है। कहाँ पर ऐड की जाएगी? तेजस विमान में। तेजस फाइटर जेट है जो हमारा made in India Tejas fighter jet, इसमें ये ऐड किया जाएगा। तेजस के बारे में तो दोस्तों आपको पता ही होगा, तेजस दुनिया का सबसे छोटा और सबसे लाइट कॉम्बैट एयरक्राफ्ट है। तो इसमें ये एयर टू एयर टाइप की पाइथन मिसाइल ऐड की जाएगी। ठीक है, पाइथन मिसाइल का परीक्षण किया जा चुका है। ये एयर टू एयर होगी, यानी कि हवा से हवा में मार करने वाली मिसाइल होगी। फिफ्थ जनरेशन की है। अभी हाल ही में गोवा में तेजस फाइटर जेट में लगा करके इसका परीक्षण किया गया है। बनाया किसने है? बनाया है इसराइल के राफेल एडवांस डिफेंस सिस्टम में। ध्यान रखिएगा, इसराइल के राफेल एडवांस डिफेंस सिस्टम ने इसे डेवलप किया है। राफेल से आप लोग ये मत समझिएगा कि राफेल फ्रांस वाली कंपनी। देखिए राफेल जो विमान है, राफेल जो फाइटर जेट है, उसको फ्रांस की डसाल्ट एविएशन ने बनाया है। कंपनी का नाम है डसाल्ट एविएशन, जिसने राफेल फाइटर जेट बनाया है। लेकिन इसराइल की ये जो कंपनी है, इस कंपनी का नाम है राफेल एडवांस डिफेंस सिस्टम। ठीक है, ऐसे ही बोइंग जो है, बोइंग कंपनी जो है वो अमेरिका की है। तो ये सभी कंपनी का नाम भी आपको याद रखना है। एच ए एल और डी आर डी ओ ये इंडिया की कंपनी है जो बनाती हैं। ठीक है, चलिए फिलहाल बात करें, ये दुनिया की सबसे अत्याधुनिक गाइडेड मिसाइलों में से एक है पाइथन मिसाइल। डीआरडीओ ने अभी हाल ही में इसका परीक्षण किया है। डीआरडीओ आया है, डीआरडीओ से रिलेटेड दोस्तों अभी जल्द ही मैंने आपको ये क्वेश्चन और बताया था, इसने एक सिंगल क्रिस्टल ब्लेड टेक्नोलॉजी विकसित की है, डेवलप की थी। ठीक है, तो ये भी आपको याद रखना है, वो बहुत ही हाई प्रेशर टरबाइन ब्लेड थी, तो ऐसी 300 ब्लेड बना रहा है डीआरडीओ। डीआरडीओ की स्थापना कब हुई थी? 1 जनवरी उन्नीस सौ अट्ठावन को। 1 जनवरी उन्नीस सौ अट्ठावन को। इसी वजह से 1 जनवरी को हम लोग मनाते हैं डीआरडीओ दिवस। इसका हेडक्वार्टर है नई दिल्ली में और अध्यक्ष हैं जी सतीश रेड्डी जी। अगला क्वेश्चन, हाल ही में किस देश ने एनईओ जीरो वन नामक रोबोट प्रोटोटाइप लॉन्च किया? तो अभी हाल ही में चाइना ने दोस्तों नियो जीरो वन नामक रोबोट प्रोटोटाइप लॉन्च किया है। ये जो रोबोट प्रोटोटाइप है दोस्तों, इसने इसे अर्थ ऑर्बिट के सबसे निचली ऑर्बिट में, सबसे लोअर ऑर्बिट में लॉन्च किया हुआ है। किससे लॉन्च किया है? अपने लॉन्ग मार्च रॉकेट से। याद रखिएगा, लॉन्ग मार्च सिक्स रॉकेट से। यहाँ के रॉकेट का नाम है लॉन्ग मार्च, ये भी ध्यान रखने वाली चीज़ें हैं। देखिए कुछ स्टैटिक चीज़ें हैं जिसको आप लोग अगर ध्यान में रखेंगे रहेंगे तो अक्सर वो सारी चीज़ें जब भी आपको आपके सामने आएंगी तो आपको पता लग जाएगा, आप उससे रिलेट कर पाएंगे। जैसे लॉन्ग मार्च जो हुआ ये यहाँ के रॉकेट का नाम है। अगर मैं आपसे बोलूँ फाल्कन नाइन, तो फाल्कन नाइन जो है ये स्पेस एक्स के रॉकेट का नाम है। अगर मैं आपसे बोलूँ पी एस एल वी और जी एस एल वी, तो आप बताएंगे इसरो के रॉकेट का नाम है। ठीक है, तो रॉकेट के नाम भी आपको याद रखना है। रॉकेट का काम क्या होता है? कोई भी सैटेलाइट हो उसको उठा करके ले जा करके ऑर्बिट में छोड़ देना, यही इतना काम होता है रॉकेट का। ठीक है, चलिए रॉकेट इसका ये लॉन्ग मार्च सिक्स जो रॉकेट था इससे लॉन्च किया गया neo zero one clear space debris नाम का ये रोबोट प्रोटोटाइप। करेगा क्या, काम क्या होगा? इसका काम ये होगा कि गहरे अंतरिक्ष में छोटे खगोलीय पिंडों का निरीक्षण करना, अंतरिक्ष मलबे को हटाने की तकनीकी के साथ रिसर्च करना, प्रयोग करना। ओके, तो ये 30 किलो के वजन वाला रोबोट प्रोटोटाइप है और इसे चाइना के ही एक स्टार्टअप ओरिजिन स्पेस द्वारा डेवलप किया गया है। किसके द्वारा? ओरिजिन स्पेस के द्वारा। चाइना आया है। चाइना के बारे में जानिए। चाइना की राजधानी होती है दोस्तों बीजिंग। बीजिंग में ही होने वाला है 2022 का शीतकालीन ओलंपिक खेल। अभी जो ग्रीष्मकालीन ओलंपिक शुरू होने वाला है 8 अगस्त को शुरू होगा, ये टोक्यो जापान में शुरू होगा, इसी वर्ष शुरू होगा। ठीक है, लेकिन अगले साल होगा 2022 का शीतकालीन ओलंपिक खेल। और शी जिनपिंग यहाँ के हैं प्रेसिडेंट। रेनमिनबी या युआन यहाँ की है करेंसी। पीपुल्स कांग्रेस यहाँ की संसद का नाम है। यहाँ की राजभाषा है मंदारिन। सबसे बड़ा नगर है संघाई। संघाई में ही अगर आपको याद हो टेस्ला कंपनी ने बहत्तर चार्जिंग पॉइंट्स वाला बहत्तर चार्जिंग पॉइंट्स वाला दुनिया का सबसे बड़ा सुपर चार्जर स्टेशन लॉन्च किया है इलेक्ट्रिक व्हीकल्स के लिए। अगला देखते हैं, एशियाई विकास बैंक यानी एडीबी ने फाइनेंशियल ईयर 2022 के लिए भारत की जीडीपी ग्रोथ रेट का अनुमान कितना लगाया? दोस्तों एडीबी ने अपना नया अनुमान जारी किया है, एशियाई विकास आउटलुक जारी किया है, उसमें बताया है इंडिया की जीडीपी ग्रोथ रेट 2022 के फाइनेंशियल ईयर के लिए होगी 11.0 परसेंट, ग्यारह प्रतिशत होगा। तो एशियाई विकास बैंक समय समय पर एशियाई विकास आउटलुक यानी एशियन डेवलपमेंट आउटलुक रिपोर्ट जारी करता है। इस बार जो जारी किया है इसमें इन्होंने दो प्रेडिक्शन किया है, एक तो फाइनेंशियल ईयर 2021 से 2022 के लिए जिसमें 11 परसेंट बताया गया है, और अगला जो है अगले वित्तीय वर्ष के लिए यानी फाइनेंशियल ईयर 2022 से 2023 तक इसके लिए 7 परसेंट का अनुमान लगाया है इंडिया की जीडीपी ग्रोथ रेट के लिए। अब देखिए समझिएगा फाइनेंशियल ईयर कब से कब तक शुरू होता है, एक अप्रैल से शुरू होकर के ये 31 मार्च तक चलता है।
ये आपको याद रखना है। ये होता है फाइनेंशियल ईयर। अगर हम लोग कैलेंडर ईयर बात करें तो एक जनवरी से शुरू होता है और इकतीस दिसंबर तक चलता है कैलेंडर ईयर, जिसमें हम लोग जीते हैं। चलिए एशियाई विकास बैंक के बारे में बात करें तो एशियन डेवलपमेंट बैंक की स्थापना उन्नीस में हुई थी। हेडक्वार्टर इसका मनीला फिलीपींस में है। अध्यक्ष हैं मसात्सुगु असकवा। अच्छा, कुछ और बैंक ने भी, कुछ और एजेंसियों ने भी अभी हाल ही में, जिसमें एसबीआई ने बताया दोस्तों कि इंडिया की जीडीपी ग्रोथ रेट होने वाली है 10.4 परसेंट। इसके बाद आरबीआई ने भी बताया था, आरबीआई ने 10.5 परसेंट बताया था। इसके बाद वर्ल्ड बैंक ने भी बताया था, वर्ल्ड बैंक ने 10.1 परसेंट बताया था। और केयर रेटिंग्स ने भी बताया था, केयर रेटिंग्स ने 10.2 परसेंट बताया था भारत की जीडीपी ग्रोथ रेट होने वाली है। इतनी क्लोज सभी लोगों ने अनुमान जारी किया है। क्लियर? चलिए अगला देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, वाइल्ड इनोवेटर अवार्ड पाने वाली पहली भारतीय महिला कौन बनी? तो वो बन गई हैं दोस्तों डॉक्टर कृति करंत। कौन? डॉक्टर कृति करंत। ये वाइल्ड इनोवेटर अवार्ड पाने वाली पहली भारतीय और पहली एशियाई महिला भी बन गई हैं। डॉक्टर कीर्ति के करंत दोस्तों बेंगलुरु में स्थित एक centre for wild life studies की मुख्य संरक्षक वैज्ञानिक हैं, साइंटिस्ट हैं और इन्हें यह अवार्ड मिला है। इनको 2021 के वाइल्ड इनोवेटर अवार्ड के लिए सम्मानित किया गया है। किसके द्वारा दिया गया? वाइल्ड एलिमेंट्स फाउंडेशन के द्वारा यह अवार्ड इनको दिया गया है। अगला देखते हैं, अंतर्राष्ट्रीय नृत्य दिवस यानी इंटरनेशनल डांस डे कब मनाया जाता है? तो प्रत्येक वर्ष ये 29 अप्रैल को मनाया जाता है इंटरनेशनल डांस डे। अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर डांस के महत्व के बारे में बताने के लिए, इसके फायदे के बारे में बताने के लिए और इसको सेलिब्रेट करने के लिए मनाया जाता है। शुरुआत कब से हुई इसकी? उन्नीस सौ बयासी से शुरुआत हुई। इंटरनेशनल थिएटर इंस्टीट्यूट की डांस कमेटी के द्वारा इसको शुरू किया गया है ये दिवस मनाया जाना, अंतर्राष्ट्रीय नृत्य दिवस। क्यों ये 29 अप्रैल को ही मनाया जाता है? क्योंकि दोस्तों 29 अप्रैल को ही जीन जॉर्जेस नोवेरे का की जयंती होती है, इनका बर्थडे होता है जीन जॉर्जेस नोवेरे। ये कौन है? ये आधुनिक बैले डांस के जनक माने जाते हैं। जो आधुनिक बैले डांस है उसके जनक माने जाते हैं जीन जॉर्जेस नोवेरे। तो इनकी जयंती के अवसर पर यह मनाया जाना शुरू हुआ है। क्लियर? इस बार की थीम क्या रखी गई है? थीम है पर्पस ऑफ डांस। बहुत ही छोटी थीम है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। छोटी थीम रहेगी तो इंपॉर्टेंट है, पूछी जाएगी जरूर। पर्पस ऑफ डांस आसानी से आप याद भी कर सकते हैं और ये पूछा जाएगा जरूर। इंटरनेशनल थिएटर इंस्टीट्यूट जिसके द्वारा ये मनाया जाता है, इसकी स्थापना हुई थी 1948 में, हेडक्वार्टर है पेरिस में, फ्रांस में। क्लियर? अगला देखते हैं। अगला है अफगानिस्तान क्रिकेट बोर्ड के नए मुख्य कार्यकारी अधिकारी यानी सीईओ कौन बने? तो वो बन गए हैं दोस्तों हामिद सिनवरी। हामिद सिनवरी जो आपको इमेज में दिख रहे हैं, ये अब होंगे अफगानिस्तान क्रिकेट बोर्ड के यानी एसीबी के नए सीईओ।
एसीबी के ये नए सीईओ बनाए गए हैं। इससे पहले भी ये बनाए जा चुके हैं। इससे पहले ये 2010 से 2012 के बीच में बनाए गए थे। अफगानिस्तान क्रिकेट बोर्ड के अध्यक्ष के बारे में बात करें तो इसके अध्यक्ष हैं दोस्तों फरहान यूसुफ जई। अफगानिस्तान क्रिकेट बोर्ड के अलावा भी कुछ और आसपास पास के बोर्ड हैं, जैसे कि बीसीसीआई का ले लीजिए। बीसीसीआई यानी कि board of control for cricket in India, India का जो क्रिकेट बोर्ड है, इसके अध्यक्ष हैं सौरभ गांगुली जी, ठीक है। और ये दुनिया का सबसे अमीर बोर्ड है, सबसे ज़्यादा पैसे वाला क्रिकेट बोर्ड है बीसीसीआई। आईसीसी से भी ज़्यादा धन इसी के पास है। आईसीसी के अध्यक्ष हैं ग्रेग बार्कले और पीसीबी यानी पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के अध्यक्ष हैं वासिम खान। क्लियर। अगला क्वेश्चन देखते हैं। टाइम मैगजीन की 100 सबसे प्रभावशाली फर्म्स में किस कंपनी को, किस भारतीय कंपनी को शामिल किया गया? यहाँ पर भारतीय कर लीजिए, किस इंडियन कंपनी को शामिल किया गया? तो दोस्तों टाइम मैगजीन ने अभी अपनी 100 सबसे प्रभावशाली फर्म्स की सूची जारी की है, लिस्ट जारी की है। इसमें इंडिया की दो कंपनीज को जगह मिली है, रिलायंस की जियो और बायजूस। ये दो कंपनियां इस टॉप 100 सबसे प्रभावशाली मोस्ट इन्फ्लुएंसिंग फर्म में शामिल की गई हैं। टाइम मैगजीन दोस्तों अमेरिका की प्रसिद्ध ये मैगजीन सीरीज है। समय समय पर हर एक प्रकार की मैगजीन ये जारी करता रहता है, लिस्ट भी जारी करता है, रैंकिंग भी जारी करता है, ठीक है। बहुत ही प्रसिद्ध, बहुत ही एक रिस्पेक्टेड, रिप्यूटेड एक मैगजीन सीरीज है। बायजूस और जियो के बारे में अगर बात करें तो केवल दो कंपनियां ही, दो भारतीय कंपनियां ही इस टॉप टेन में जगह बना सकी हैं। बायजूस के बारे में बात करें, इसकी स्थापना हुई थी 2010 में, हेडक्वार्टर है बेंगलुरु में, संस्थापक और सीईओ हैं बायजू रविंद्रन। जियो के बारे में बात करें, इसकी स्थापना 2007 में हुई थी, मुख्यालय है मुंबई में, अध्यक्ष हैं मुकेश अंबानी जी। अगला देखते हैं, भारत के नए वित्त सचिव कौन बनाए गए? तो भारत के नए वित्त सचिव बनाए गए टीवी सोमनाथन। कौन? टीवी सोमनाथन जी को भारत का नया फाइनेंस सेक्रेटरी बनाया गया है। टीवी सोमनाथन जी इससे पहले वित्त मंत्रालय में व्यय विभाग में सचिव के रूप में, सेक्रेटरी के रूप में काम कर रहे थे। उन्नीस सौ सतासी बैच के ये तमिलनाडु कैडर के आईएएस ऑफिसर हैं टीवी सोमनाथन। दोस्तों वित्त मंत्रालय में जो सभी प्रकार की जो सेक्रेटरी होते हैं उनमें जो सबसे ज़्यादा सीनियर होता है, सबसे ज़्यादा वरिष्ठ अधिकारी जो होता है, उसको वित्त सचिव के रूप में नॉमिनेट किया जाता है। तो इस प्रकार से टीवी सोमनाथन जी भारत के नए वित्त सचिव नियुक्त हो गए हैं। क्लियर। चलिए अगला देखते हैं। चंद्रमा पर पहले मानव युक्त मिशन अपोलो 11 के किस यात्री का अभी हाल ही में निधन हो गया? तो अभी हाल ही में दोस्तों माइकल कॉलिंस का निधन हो गया है। ये जो चंद्रमा पर पहला मानव युक्त मिशन हुआ था अमेरिका के द्वारा अपोलो 11, जिसमें नील आर्मस्ट्रांग ने सबसे पहली बार चंद्रमा पर कदम रखा था, तो उसमें ही चालक दल में ही एक ये भी शामिल थे। तीन लोगों की वो टीम गई हुई थी, नील आर्मस्ट्रांग थे, बज एल्ड्रिन थे और माइकल कॉलिंस। ये जो तीनों नाम आपको ऑप्शन में दिख रहे हैं, यही तीनों का दल, इन्हीं तीनों की टीम गई हुई थी। जिसमें अगर बात करें कि चंद्रमा पर कौन गया था, तो चंद्रमा पर दोस्तों नील आर्मस्ट्रांग और बज एल्ड्रिन गए हुए थे और माइकल कॉलिंस जो है ये ऑर्बिट में ही थे।
चंद्रमा के मून के ऑर्बिट में ही ये थे, ठीक है। तो इनका अभी हाल ही में निधन हुआ है, यानी इन्होंने चंद्रमा पर कदम तो नहीं रखा था, लेकिन इनके बाकी जो दो टीम मेंबर्स थे इन्होंने चंद्रमा पर कदम रखा था। सबसे पहले नील आर्मस्ट्रांग ने रखा, इसके बाद दूसरे व्यक्ति बने बज एल्ड्रिन। तो उन्नीस सौ उनहत्तर में हुआ था ये मिशन, इसको भी आपको याद रखना चाहिए। अमेरिका के द्वारा ये मिशन किया गया था। क्लियर? चलिए तो बस दोस्तों ये तो थे हमारे आज के दिन के टॉप टेन Current Affairs के क्वेश्चंस। आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को कर दीजिए लाइक और शेयर कर दीजिए अपने दोस्तों के पास। अगर आपका कोई डाउट हो तो आप लोग कमेंट बॉक्स में जरूर लिखा करो, और हाँ वीडियो को लाइक जरूर कर दिया करो, लाइक करके शेयर जरूर कर दिया करो। आप लोग के लिए वीडियो बनती है, आप लोग का भी फर्ज बनता है थोड़ा सा इस चैनल के लिए भी करो, वीडियो को लाइक कर दो और शेयर कर दो, इसमें आपका कुछ जाने वाला नहीं है। वीडियो को प्लीज़ शेयर जरूर कर दिया करो। अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो डिटेल कंटेंट ऐसे ही पाने के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। चलिए बात करते हैं क्वेश्चन ऑफ द डे की। आज का पहला क्वेश्चन है आपके लिए, अमेरिका के वर्तमान में विदेश सचिव कौन है? अगला, सिपरी रिपोर्ट के अनुसार हथियार आयात करने के मामले में भारत किस स्थान पर है? दोनों ही क्वेश्चन बहुत अच्छे हैं, दोनों के बारे में आपको पता हो जो भी डिटेल जितना भी लिख पाओ आप लोग कोशिश करना ज़्यादा से ज़्यादा लिखने का। चलिए अब वीडियो अब आप देख लिए हैं, जाओ जल्दी से इसकी क्विज भी सॉल्व कर लो। क्विज मिलेगी आपको MJT ऐप पर, MJT app Google Play Store से आप इंस्टॉल कर सकते हैं। वहीं पर एसएससी जीडी का हिंदी का कोर्सेज भी आया हुआ है, आप उसे परचेज कर सकते हैं। फुल कोर्स है हिंदी का भी और एसएससी जीडी का भी, परचेज कीजिए, वीडियोज उस पर आ रही हैं और आप उसका फ़ायदा उठा सकते हैं। वीडियो को यहाँ तक देखने के लिए दोस्तों बहुत बहुत धन्यवाद। वीडियो को लाइक और शेयर करने के लिए और भी ज़्यादा धन्यवाद। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम।